हमारी डोडा का सबसे बुड़ा वस्पिटल बनने जा रहा है यह आप लोग पीछे का व्यू देख सकते हो कि मारे डोडा में भी कुछ नहीं चीज बनी है जो हम और आप लोग यहां से नीचे देख सकते हो कितना डर लगता है अब बज़रे सूबा के आठ और मैं आज जा रहा हूं अपनी डिस्टिक्ट डोडा का सबसे बड़ा जी एमसी गट गोवर्मन मेडिकल कॉलिज बन रहा है गट में और यह हमारी डोडा का सबसे बड़ा वस्पिटल बनने जा रहा है या बन चुका है वो तो मुझे पता नही तो सबसे पहले मैं खाना खाऊंगा और खाना खाने के बाद थोड़ा सा रूम की स्पाई करने के लिए बहुत ही ज्यादा करारा पड़ा हुआ है तो जैसे में रूम से निकलना फिर आप सभी को आगे का सीन दिखाऊंगा तो आप सभी लोग उसे छोटी ची विडियो लाइक और चलो को सब्सक्राइब करने के ब笑 करें सब बेल आइगन बाल पर सेट जीन आपने दोस्तों कहा है दोस्तों करें तो दोस्तों कर दियाक है रैक पाई और बिश जदा सबस्क्रा भी जाता है मामा आने वाले है तो फिर उसके बाद फिर मिलते है यह आगी स्कूटी और अभी हम इस पर चड़के जाएंगे यहां से अभी तुम्हारा भाई पहुंच गया है यहां पर घाट में जो जी एमसी निव बना है तो आप लोग पीछे का व्यू देख सकते हो कितना बड़ा होस्पिटल बन रहा है मैं आइटिंक मेरे साब से जम्मू का सबसे बड़ा होस्पिटल भी हो सकता है को नीचे का जो होस्प बन के तो तियार नहीं हो यहां पर आइटिंक मेरे साब से यह डॉक्टर के लिए बनाये हो है रूम जैसे आप देख सकते वहां पर अभी मैं आ गया हूं इस होस्पिटल के सबसे एंड जगह पर यहां से दिखो अगर इस होस्पिटल को आप दूर से देखो नहीं हो यह ज इतना अच्छा देखने में लगता है भाई बहुत ही ज्यदा मज़ा आजाता है अगर आप इसको दूर से देखोगे तो आप सोचोगे कि हमारे डोटा में भी कुछ नई चीज बनी है जो हम लोगों को पसंद आए इतना बड़ो हॉस्पिटल यह पहला पहली बार ऐसा हु और पूरा यह जो हॉस्पिटल है ना यह पूरा पहाडियों के बीच में आप देख सकते हो वहां पर कितनी बोड़ी पहाड़ी अगर कोई बंदा उस पहाड़ी से देखेगा नीचे इस होस्पिटल को तो कितना अच्छा देखने में नजारा लगेगा बहुत ही ज्यादा मज़ा आजाएगा है यह वी आईपी लोगे लिए होस्टल है और यह जो चोटे चोटे आप देख रहे हो नहीं यह जूम कर रहा हूं तो आइधिंक यह बनाया होगा है कोई मेडिकल शोप होती है जैसे होस्पिटल मेडिकल शोप की बहुत जरूरत होती है तो उस चीज के लिए बनाया होगा यह मैंने तो अभी आपको उपर का सीन दिखा लिया और अभी मैं जा रहा हूं यहां से नीचे और आपको नीचे का भी सीन दिखाऊंगा भाई दूप यह इतनी तीज दूप है ना भाई पूरा जल गया मेरा मूँ इतनी तीज जैसे भी गर्मियों को तो गर्मियों के टाइम पे आरहा है ऐसा बहुत तेज गर्मी होती है यार मैं आपके लिए व्लोग शूट करने हैं आया हूं गर्मी में भी यहां से गेट अंदर इंटर कर चुका हूं तो चलो गाई यहां पर आवाज भी भूजरी है बहुत वाई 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 आप लोग दीख सकते हो इससे उपर कोई भी चातनी और मैं यह जो नीचे बादा होस्पिटल था इसकी सबसे टॉफ लोग पर हूं भी यहां से नीचे वाली साइड यह बहुत अच्छा व्यू दिखे जहां पर न्यू न्यू होस्टल बन रहे हैं वह मैं आपको यहां से बहुत ही मज़ा आएगा यहां से देखने में लोग आईज यह दो को अभी यह जो नीचे कंस्रेक्शन काम अभी चल रहा है और वह जो नीचे आप देख रहे हो ना जहां पर मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूं यह भी होस्टल बन रहे हैं और अभी यह बन के तियार अभी मैं आएं आगे हूं सबसे टोब इस अउपर कोई फ्लोर कोई ने और आप लोग यह नें देख सकते हैं अगर यहां से बंदा घैरा त। गिरा गेरे यहनगा ने देख रहे हो नीचे हैं की कौम चल रहा है काम चल रहा है बाइब एतो एनको अपना काम करने दो और हम हम अपना काम करते हैं पहली बार कहीं मारे डिस्टिक में अच्छा काम किया है जो यहां पर इतना बड़ा होस्पिटल बना दिया है और भी नीचे भी है और वहां पर पीछे क्वार्टर भी बन रहे हैं मैंने इतनी दूप में आप सभी लोगों के लिए व्लोग शूट किया यार इस व्लोग को ए क्या बोलू तो अब ही हम यहां से निकलते हैं दूप भी बहुत ही ज्यादा तेज होगीες तो अभी मैं यहां से निकलता हूँ सीधा रूम पे और यहां से कंसी कर्म भी तो 20 km दर होगा 尤र यहां से मैं भी गट पर 20 km डूड पगधा है डोड़ा तो अभी मामा स्कूटी जाएंगे उपर से मैंनों को कॉल कर दिये तो अभी हम यहां से इस ही रोड से नीचे जाएंगे तो पिर मैं आपको आगे कर सीन दिखाऊंगा स्कूटी आचुकिए कर दिंछered कर दे एकी उती हुआ हुआ हुआै मुझें रिष्टाहिए रम्सक्राइब नायम्स के लिष्टाहिए आदेट रीष्टाइब कर दो बेडिए बसकर आज मनँदार रख रखवाई रहता है तो गाइस में अभी रूम पे पहुंचने वाला हूँ और रूम में पहुंचने एक बाद मुझे खाना बनाना है और खाना भी है बहुत जाद अतीर भूप भी लगे और धूप में हालत खराब हो गये तो आज की व्लोग को यहीं बेहान करते हैं मिलते हैं पिर कभी एक और नी व्लोग में तब तक टेक के आए बाए बाए